हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा बिस्तर जिसे आप विंटर और समर के लिए यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हमने ये देखिए समर की चादर बनाई है, रज़ाई बनाई है, बहुत ही सॉफ्ट और डबल, ये देखिए डबल साइडेड। और इसी तरीके से हमने तीन ये पिलो बनाए हैं, कॉम्बिनेशन मिलाकर पूरा सेट अच्छे से बनाएंगे। साथ ही हमने ये बिस्तर बनाया है, आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा ये बिस्तर बना है। ये देखिए मैंने इसके दो साइड पिलो भी लिए हैं इस तरीके से। तो आप बहुत ही इजी तरीके से इसको बना पाओगे। वीडियो को लास्ट तक देखोगे, एंड तक देखोगे, तब अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो दिए गए स्क्रीन नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा हमारा सॉफ्ट सा ये बिस्तर रेडी है। तो इसे हम बहुत ही इजी तरीके से बनाएंगे, कॉटन के फैब्रिक से बना रहे हैं क्योंकि कॉटन का फैब्रिक एकदम परफेक्ट रहता है। तो ये देखिए मैंने इसके लिए यहाँ पर ये फैब्रिक ले लिया है और हम इसे दोनों ही में ही यूज़ कर सकते हैं, समर में भी और विंटर में भी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ये कॉटन का फैब्रिक दो पीसीस में कट किया है, ये देखिए इस तरीके से। तो इसकी जो हमारी यहाँ पर गाइस लंबाई और चौड़ाई है वो यहाँ पर ये देखिए सोलह इंच है। सोलह इंच ही हमारी इसकी लंबाई है और सोलह इंच ही हमारी इसकी चौड़ाई है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से बनाएंगे। ये देखिए पहले फैब्रिक को हम इस तरीके से अंदर की साइड कर देते हैं हम दोनों की सीधी। ये देखिए सीधी साइड मैंने दोनों फैब्रिक की ये देखिए अंदर की साइड कर दी है और इस तरीके से इसको हाथ से अच्छे से सेट कर लेंगे। अगर गाइस आप वीडियो को लास्ट तक देखते हो, पूरा देखते हो तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब ये देखिए हमने इसको एक बार फोल्ड किया, फिर एक बार फोल्ड किया। ये देखिए इस तरीके से हमको इसके हैंकी की शेप में फोल्ड कर लेना है। अब यहाँ से कुछ फैब्रिक निकल रहा है तो मैं उसको यहाँ से इकसार कर देती हूँ। ये देखिए एक्स्ट्रा का कट कर देती हूँ और यहाँ से हमें लेना है ये साढ़े तीन इंच। ये देखिए इस तरीके से हम निशान लगाएंगे साढ़े तीन इंच पर। ये देखिए हमने चौड़ाई भी इसकी साढ़े तीन ली है इस तरीके से और हमें लंबाई भी सेम ही लेनी है। वो ब्लू कलर की चौक थी सेम प्रिंट की, तो फिर मैंने यहाँ पर मिल्टन चौक चेंज की है ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाओ। ये देखिए साढ़े तीन इंच इसकी लंबाई है और साढ़े तीन इंच इसकी चौड़ाई है। तो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये बिस्तर अपना कट कर लिया है। ये देखिए इसको अब हम साइड कर देते हैं। तो नेक्स्ट मैं बताती हूँ आपको इसकी रज़ाई। तो रज़ाई के लिए भी मैंने सेम फैब्रिक इसी तरीके से लिया है। तो इसकी सीधी साइडें हम देख कर अच्छे से अंदर की साइड कर देते हैं। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है तो मैं भी इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही थी, पर मैंने सीधी साइड है इसकी अंदर की साइड कर दी है। ये इसकी दोनों साइड है उल्टी साइड है। तो इसकी जो मैंने यहाँ पर लंबाई चौड़ाई ली है वो ये देखिए साढ़े दस इंच ली है। तो ये हमारी रज़ाई है। इसमें आप छः नंबर तक के कान्हा जी को, पाँच नंबर तक के कान्हा जी को आराम से सुला सकते हो। तो ये देखिए मैंने एक पिलो लिया है जिसकी लंबाई छः इंच और चौड़ाई पाँच इंच है। नेक्स्ट गाइस मैंने दो पिलो गोल बनाने के लिए साढ़े नौ इंच इसकी लंबाई ली है, पाँच इंच इसकी चौड़ाई ली है। लंबाई आप दस से ग्यारह भी ले सकते हो। चौड़ाई बिल्कुल परफेक्ट है हमारी पाँच इंच। तो इस तरीके से मैंने ये अब बीच से कर दिया है कट, तो ये हमारे दो पिलो कट हो गए हैं। साथ ही मैंने एक समर चादर बनाने के लिए यहाँ पर ग्यारह बाई ग्यारह का फैब्रिक लिया है। ग्यारह इंच इसकी लंबाई है, ग्यारह इंच इसकी चौड़ाई है। तो इससे हम अपनी समर चादर बनाएंगे कान्हा जी की। तो ये पूरे बिस्तर का सेट का मैंने यहाँ पर सारा फैब्रिक आपको कट करके बताया है, तो सारा फैब्रिक आप कट कर लें, बहुत ही इजी होगा आपके लिए बनाना। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर कट कर लिया है सारा। तो बिल्कुल सिंपल वे में बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है ये साटन रिबन। आप इसकी जगह कोई भी डोरी वगैरह भी ले सकते हैं या फिर हाथ की डोरी भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैं ये सात आठ ये कट कर लूँगी, क्योंकि हमको इन्हें स्टिच करना है। ये देखिए अपने bed में बांधने के लिए। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग लंबाई चौड़ाई लंबाई सॉरी इनकी ले सकते हो। ये देखिए थोड़ी ज़्यादा भी रख सकते हो। मैंने यहाँ पर आठ नौ इंच के लगभग कट की है। तो अब ये देखिए जैसे कि हमारी ये उल्टी साइड से हम स्टिच कर रहे हैं, सीधी साइड हमारी अंदर की साइड है। तो पहले हमने यहाँ पर कॉर्नर पर ये देखिए एक पैर की सिलाई लगाई। सिलाई लगाने के बाद में ये देखिए ये देखिए गाइस इस तरीके से हमें अपना रिबन रखना है और यहाँ पर सिंपल सिलाई लगानी है। ये देखिए I hope guys आपको क्लियर अच्छे से समझ में आ रहा होगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर अपने रिबन को रखते चले जाएं और सिंपल सिलाई लगाते चले जाएं। तो बहुत ही ईजी है, आसान है। ये देखिए ध्यान रखना है आपको कंप्लीट सिलाई लगाने में, जैसे कि हम ये सिलाई लगा रहे हैं कंप्लीट रिबन रख के, कि आपका रिबन इधर उधर ना सिला जाए। बस इसकी जो हम इसकी साइड को स्टिच कर रहे हैं वही हमारी स्टिच हो। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर स्टिच करते चले जाएंगे। तो हम सारे बॉक्सेस में इसी तरीके से अपना ये रिबन लगाते चले जाएंगे। ना ही तो हमें बिल्कुल ऊपर सटा के कॉर्नर से लगाना है। ये देखिए हाफ इंच छोड़कर हमें ये अपना रिबन स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से रखा हमने और यहाँ पर इसको हम स्टिच कर देंगे। तो देखिए आसानी से हो जाएगा। सेम यहाँ पर भी हम इस तरीके से रिबन रखेंगे अपना ये और स्टिच कर देंगे। और ये देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से हम अपने ये देखिए सेंटर पॉइंट तक इसको सिलकर लेके आएंगे। तो बहुत ही इजी है, आसान है, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। ये देखिए इस तरीके से लेके आए और यहाँ पर आकर अपनी सिलाई को हम स्टॉप करेंगे। ये देखिए एक बॉक्स हमें ओपन छोड़ देना है, पर हम उसमें रिबन को अपने ऐड कर देते हैं। इस तरीके से रखेंगे बीच में, जैसे कि हमने पहले रखा है, इस तरीके से रख कर इसमें हम ये देखिए एक से दो इंच की सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे। निकालने के बाद में ये देखिए कुछ इस तरीके से यह आएगा। तो अब क्या करेंगे, हम इसको पलट लेंगे। उससे पहले हम यहाँ हल्का हल्का सा कट्स लगा देते हैं। जहाँ पर ये हमारे कॉर्नर्स हैं हमने उनमें कट्स लगाया और इस तरीके से इसको पलट लिया है। ये देखिए इस तरीके से इसको सीधा कर लेंगे, अच्छे से निकाल लेंगे बढ़िया से। ये देखिए कोई भी दिक्कत नहीं होगी गाइस आपको। अच्छे से निकालने के बाद में क्या करेंगे, ये देखिए गाइस, हमने इसको अच्छे से निकाल लिया है। अब यहाँ पर हम स्केल से इस तरीके से निशान लगाएंगे। ये देखिए बिल्कुल बराबर से सेंटर से सेंटर मिलाकर, ये नहीं है कि ऊंचा नीचा निशान लगाना है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर इसमें निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद एक हम टॉप स्टिच लगाएंगे सारे में, ये देखिए पूरे में। तो पहले हम यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लेते हैं। इससे क्या होगा, हमारा साटन रिबन भी सेट हो जाएगा और हमारा फैब्रिक भी ऊपर नीचे का अच्छे से सेट हो जाएगा इक्वल, और अच्छी फिनिशिंग भी आएगी। गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, ये देखिए, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये बिस्तर कान्हा जी का कैसा लगा। तो ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर पूरे में टॉप स्टिच लगा देंगे। स्टिच लगाने के बाद में अब हम इसमें सिंपली फाइबर डालेंगे। जैसे कि गाइस हमने एक साइड इसकी ओपन छोड़ी है, तो हम क्या करेंगे, इसमें पहले हम थ्री साइड में ये देखिए इस तरीके से फाइबर डालेंगे। तो ये देखिए हमने एक साइड डाली, बाकी के दोनों साइड भी हम इसी तरीके से यहाँ पर फाइबर डालेंगे। ये देखिए जैसे कि आप देख ही रहे हैं हमारा जो रिबन आया है आप देख सकते हैं, ना ही तो बिल्कुल ऊपर आया है सटके और ना ही बहुत नीचे, बिल्कुल दो पॉइंट का अंतर है। उसके बाद में हमारा ये साटन रिबन लग रहा है। तो ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर तीन बॉक्सेस में अपनी ये फाइबर अच्छे से टैप करके डाल लेंगे। फाइबर के मामले में हम कोई कंजूसी नहीं करेंगे, कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो अच्छे से ही बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो हम यहाँ पर फाइबर डालने के बाद तीनों बॉक्सेस में लगा लेंगे अपनी सिलाई। ये देखिए गाइस फाइबर को हाथ से अंदर की साइड सेट करते हुए इस तरीके से आपको सिलाई लगा लेनी है, तो बहुत ही इजी हो जाएगा। ये देखिए आप इस तरीके से स्टिच लगा लें। गाइस आपको बिस्तर बनाने में या फिर कोई भी पोशाक बनाने में, जो कि आप मेरे चैनल से देख के बनाते हो, काफ़ी लोग मुझे रिव्यू भी शेयर करते हैं देखकर बनाकर वो, तो अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत होती है, परेशानी होती है, तो आप मुझसे पूछ सकते हो। ये देखिए इस तरीके से आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो भी आप पूछ सकते हो। तो मैं आपके सभी के डाउट्स हमेशा क्लियर करती हूँ। जैसे कि तो ये देखिए अब हम इस तरीके से हाथ से सेट करते हुए यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे, तो बहुत ही ईजिली हो जाएगा, बहुत ही सिंपल है। इस तरीके के बिस्तर आपको मार्केट में नहीं मिलने वाले हैं क्योंकि ये हैंडमेड है और हमने इसकी क्वालिटी बेस्ट रखी है। ये देखिए हमने तीन साइड यहाँ पर फाइबर डाल ली है। डालने के बाद में हम बीच में भी फाइबर डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप इसे खुद से बनाते हो तो बहुत ही अच्छे से ये आपका बिस्तर बनेगा। और गाइस हम खुद से बनाते हैं तो क्वालिटी भी हम अपने कान्हा जी के लिए बेस्ट रखते हैं। मार्केट में जैसे कि गाइस आपने देखा ही है, रज़ाई लेने जाते हैं तो उसमें फ़ाइबर ही अच्छे से नहीं आती है। तो आप हम ऐसी रज़ाई ओढ़ना ही नहीं चाहते हैं जिसमें ठंड लगे, तो हम अपने कान्हा जी को कैसे उड़ा सकते हैं। तो उसके लिए आप या तो फिर ऊनी ब्लैंकेट या फिर इस तरीके का कोई भी रज़ाई गद्दा सेट बना सकते हैं अपने कान्हा जी के लिए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर फोर साइडेड में इस तरीके से फाइबर डाल दिया, अच्छे से इसको टैप कर दिया है। अब क्या करेंगे, हम इसमें डालेंगे लास्ट बॉक्स में अपने इस तरीके से फाइबर। फाइबर डालने के बाद में इसको लॉक कर देंगे और हमारा बिस्तर हो गया है रेडी, यानी कि हमारा गद्दा रेडी हुआ है। बाकी चीज़ें हमें रेडी करनी है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर फाइबर डाली। अब हम इस बॉक्स को भी स्टिच कर देते हैं, तो बहुत ही ईजिली हो जाएगा। ये देखिए, बस आपको कुछ नहीं करना है, दोनों साइडों से हाफ हाफ इंच फैब्रिक को अंदर की साइड फोल्ड करके सिंपल सीधी सिलाई लगानी है। तो ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर सिलाई लगा देते हैं, तो बहुत ही ईजी तरीके से आपका ये बिस्तर रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इसमें सिलाई लगा दी है, एक्स्ट्रा के धागे हमने कट कर दिया है। कट करने के बाद में आप इस तरीके से यहाँ से साटन रिबन को, जो आपने डोरी या फिर जो भी यूज़ किया है बांधने के लिए, उसको यहाँ से नॉट लगा दें। आप चाहें तो जैसे कि इसमें थोड़ा-थोड़ा हमारे जहाँ हमने रिबन अटैच किया है यहाँ पर थोड़ा गैप है, यहाँ पर आप सुई धागे से दो से तीन बार टाँके लगा सकते हैं, वो आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से सेट कर सकते हैं। अब सिंपली हमें रजाई बनानी है, तो रजाई की हम तीन साइडों को अपनी इस तरीके से सिंपल सीधा स्टिच करेंगे। ये देखिए कुछ नहीं करना है आपको, उल्टी साइड से फैब्रिक लेना है और सीधी साइड अंदर की साइड रखनी है और इस तरीके से तीन साइड से स्टिच करनी है। स्टिच करने के बाद यहाँ से धागा कट करेंगे, इसको सीधा ओपन अच्छे से करेंगे। ओपन करने के बाद इसके कॉर्नर अच्छे से खोलेंगे। कॉर्नर खोलने के बाद में हम इसमें टैप करके अच्छे से फाइबर डालेंगे। ये देखिए मैंने इसके कॉर्नर अच्छे से निकाले हैं। निकालने के बाद में आप इसमें अच्छे से फाइबर डालें। तो ये देखिए गाइस, इसमें भर भर के अच्छे से हम फाइबर डालेंगे ताकि हमारे कान्हा जी को ठंड ना लगे, क्योंकि जाई गाइस जनवरी फरवरी में काफ़ी ठंडी होती है, तो उसका हम ध्यान रखते हुए इसमें अच्छे से फाइबर डालेंगे और यहाँ पर इसको सिंपल स्टिच कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ से इसका हम मशीन से ही मुँह बंद कर देते हैं अपनी रज़ाई का। अगर आप चाहें तो यहाँ पर सुई धागे से भी इसको स्टिच कर सकते हैं, अगर आप लोगों को प्रॉब्लम होती है तो सुई धागे से भी कर सकते हैं। तो ये देखिए गाइस कुछ इस तरीके से हमारी ये रज़ाई बन गई है। अब क्या है, हम पिलो बनाते हैं तो पिलो की हम यहाँ पर दो साइड को इस तरीके से स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद में ये देखिए मैं इसकी गोल पिलो की हमें सिर्फ एक सिंपल सीधी सिलाई लगानी है फैब्रिक को डबल फोल्ड करके उल्टी साइड से। तो इस तरीके से हमने स्टिच किया तो हम इसमें अपने सीधा करेंगे फैब्रिक को, ये देखिए पिलो के, और इसमें डालेंगे फाइबर और इसका ये देखिए यहाँ से आगे से इसको बंद कर देंगे। अगर आप छोटे कान्हा जी के लिए बना रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप अपने पिलो में जो आप उनके नीचे लगाओगे यानी कि तकिया, तो उसमें आप थोड़ी कम ही वो डालें फाइबर, हल्की ही डालें। और जैसे कि हम ये गोल पिलो बना रहे हैं इसके लिए हमने सुई धागा लिया, उल्टी साइड से इस तरीके से जैसे कि हमने सिलाई लगाई थी सीधी, वहाँ से ही हम इस तरीके से हाफ इंच पर ये देखिए सुई से धागे से टाँके लगाएंगे और इस तरीके से चार से पाँच बार इसको टैप कर देंगे और अच्छे करके पक्का कर देंगे। पक्का करने के बाद धागे को कट कर देंगे और इसको हम सीधा पलट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सीधा पलटने के बाद में इसमें फाइबर डालेंगे अच्छे से बढ़िया से। फाइबर डालने के बाद में हम इसको फिर से इस तरीके से अच्छे से टैप करेंगे फाइबर को और यहाँ से हम हाफ इंच पर ही गोल सर्किल में टाँके लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं मेरी फिंगर बीच में है पिलो के फैब्रिक के हाथ से अंदर की साइड करेंगे और पुश करके इस तरीके से धागा खींचकर हम यहाँ पर नॉट लगा देंगे। दो से तीन बार अच्छे से पक्का कर देंगे तो हमारा ये पिलो हो जाएगा गोल तकिया रेडी। सेम इसी तरीके से हम अपना दूसरा पिलो भी रेडी कर लेंगे और रज़ाई में भी अपने चार से पाँच बार टाँके लगा लेंगे और अपनी चादर भी रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पर अपनी चादर भी रेडी कर ली है लेस लगाकर सिंपल, ये देखिए। और इस तरीके से मैंने अपनी रज़ाई रेडी कर ली है। इसमें आप जगह जगह टाँके लगा दें और ये हमारे पिलो भी रेडी हैं। तो हमारा बिस्तर सेट काफ़ी सुंदर बना है। I hope guys आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो सभी के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप मुझसे परचेज़ करना चाहते हैं तो दिए गए स्क्रीन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।